थाल पूजा का लेकर चले आइए, मंदिरों की बनावट सा घर है मेरा, भोर बंदे हरी पार कर आइए, बहु प्रतीक्षित खड़ा दोपहर है मेरा, थाल पूजा का लेकर। अलंकारों की इस क्लास में आज आप लोग पढ़ेंगे उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार। उपमा अलंकार, रूपक अलंकार और उत्प्रेक्षा अलंकार, तीन अलंकार हाई स्कूल के सिलेबस में है और इंटरमीडिएट के सिलेबस में भी यही अलंकार हैं और थोड़े और ज़्यादा उनको पढ़ने हैं। तो अपन लोग सबसे पहले हाई स्कूल के लिए पढ़ते हैं, फिर इंटर, मतलब ये हाई स्कूल इंटर दोनों के लिए क्लास हो सकती है, ठीक है, कोई भी पढ़ सकता है, no issue, no doubt, no problem. हमारे साथ तमाम बच्चे जुड़ चुके हैं, दीपांशु बिमल जी हैं, अमन जी हैं, सुग्रीव जी हैं, विनय चौरसिया हैं, नायरा जी हैं, मोटिवेशन जी हैं, गोपाल यादव हैं, अनुष्का माहेश्वरी जी हैं, ठीक है। चलिए चलिए सभी लोग ध्यानपूर्वक पढ़िए, एक एक पॉइंट डिस्कस करेंगे हम, बेसिक से एकदम समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले हम अलंकार को समझते हैं कि अलंकार काव्य शोभाकारान दंडः, काव्य शोभाकारान धर्मः अलंकारः आचक्षे। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले को अलंकार कहते हैं। जिस तरह मानव शरीर की शोभा या स्त्रियों की शोभा आभूषणों से होती है, उसी तरह काव्य की शोभा अलंकारों से होती है। सिंपल सी बात है, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले वह धर्म, उनको हम अलंकार कहते हैं, ठीक है। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। जिस तरह आभूषण मानव शरीर की शोभा बढ़ाते हैं, वैसे ही काव्य की शोभा अलंकार बढ़ाते हैं। सिंपल सी बात है, ज्यादा अपन डीप में नहीं जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम अलंकारों की अगर बात करें तो अलंकार होते हैं कितने प्रकार के? मात्र दो प्रकार के। हाई स्कूल में तो ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि अलंकार कितने प्रकार के होते हैं। इंटर में प्रकार नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन उनको डिटेल में लिखना होता है। प्रॉब्लम कोई नहीं है, लिख सकते हैं, लेकिन समझना सबके लिए आवश्यक है। तो अलंकार दो प्रकार के होते हैं, बोलो कौन कौन से? एक तो हो गया शब्दालंकार और दूसरा हो गया अर्थालंकार। अलंकार कितने? बोले दो प्रकार के। सर कौन कौन से दो प्रकार हैं? एक तो शब्दालंकार है, दूसरा अर्थालंकार है। शब्दालंकार कौन होता है? जिस जिसमें शब्दों के माध्यम से <coughs> अर्थात काव्य में अगर शब्दों के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो रहा है तो भाई शब्दालंकार हो गया, और अगर काव्य में अर्थ के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो रहा है तो वो अर्थालंकार हो गया। ये सिंपल सी बात है। तो जहां शब्दों के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो वो हो गया सिंपल सी बात शब्दालंकार, और जहां अर्थ के माध्यम से अलंकार उत्पन्न हो, चमत्कार उत्पन्न हो, वो क्या हो गया? अर्थालंकार। शब्दालंकार के कुछ उदाहरण जैसे हम देखते हैं श्लेष, यमक, अनुप्रास और वीप्सा जैसे अलंकार हैं। अर्थालंकार में उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा, संदेह तथा भ्रांतिमान अलंकार और इत्यादि तमाम सारे अलंकार हैं जो अर्थालंकार में आते हैं। कुछ ही अलंकारों को छोड़कर अगर हम बात करें तो बहुत सारे अलंकार अर्थालंकार में आते हैं। चार छह ही अलंकार जो हैं वो शब्दालंकार में आते हैं, गिने चुने। ठीक है, तो इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अलंकारों के प्रकार दो, शब्दालंकार, अर्थालंकार। शब्द में चमत्कार उत्पन्न हो, शब्द के माध्यम से काव्य में चमत्कार उत्पन्न होने पर शब्दालंकार, और अर्थ के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न होने पर अर्थालंकार हो जाता है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं उपमा अलंकार। हाई स्कूल में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेंगे उपमा अलंकार के, जहां पर एक ही वस्तु की तुलना दूसरी वस्तु से की जाए, जहां पर एक वस्तु की तुलना दूसरी वस्तु से की जाए वहां पर उपमा अलंकार होता है। ठीक है, ये है तुम्हारा मुंह, ये है तुम्हारा मुंह और ये है चंद्रमा। अब हम कहते हैं तुम्हारा मुंह कैसा दिख रहा है? चांद जैसे मुखड़े पे बिंदिया सितारा, नहीं भूलेगा ऐसा यार ये सितारा वो सितारा। तो यहां पर देखो तुम्हारा मुंह कैसा है, एकदम चांद जैसा। चांद कैसा है? तुम्हारे मुंह जैसा। अब यहां जो इस मुंह की तुलना इस चांद से की जा रही है, एक वस्तु की तुलना दूसरी वस्तु से की जा रही है। हमने क्या कहा था? हा? हमने आपको यह बताया कि कोयल सी तेरी बोली, कुकु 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 कुकु, कोयल सी तेरी बोली। अब सी आ गया, बोली की तुलना, तुम्हारी बोली की तुलना कोयल की बोली से की जा रही है, यानी तुलना की जा रही है तो उपमा अलंकार। समझ में आया?
अब भी नहीं आया होगा तो ब्रह्मा जी भी नहीं समझा पाएंगे आपको। जब एक वस्तु की तुलना बोलो दूसरी वस्तु से की जाए तो कौन सा अलंकार होता है? उपमा अलंकार होता है। या फिर हम इसको दूसरे भाषा में समझ सकते हैं, जहां उपमेय की तुलना उपमान से की जाती है वहां उपमा अलंकार होता है। भाईजान आप पूछेंगे कि उपमेय और उपमान क्या होता है, तो हम कहेंगे कि अभी हमने आपको बताया भाई ये आपका मुंह है, सिंपल सी बात है, ये आपका मुंह है, हालांकि आपका मुंह इससे सुंदर होगा, हम बना नहीं पा रहे हैं वो अलग बात है। ये आपका मुंह है, ठीक है। अब हम कह रहे हैं आपका मुंह एकदम चांद जैसा है। कैसा है? चांद जैसा है, ठीक है। अब यहां पर उपमेय उपमान, यहां पर क्या है? उपमान, और ये हो गया उपमेय। समझ गए? यानी उपमेय उपमान, जहां पर उपमेय की तुलना उपमान से की जाती है, यानी उपमेय है आपका मुंह और उपमान है चंद्रमा। उपमान वे वस्तुएं, वे आभूषण, वे चीजें जिनसे तुलना की जाती है, उपमेय जिससे तुलना की जाती है। मान लो मेरा मुंह कैसा है? मेरा मुंह चंद्रमा जैसा है, हालांकि नहीं है, झूठी है, लेकिन कह दो मेरा मुंह चंद्रमा जैसा है, या सर जी का मुंह चंद्रमा जैसा है, या चांद सा मुख है सर जी का। अब आप क्या कहेंगे? चांद सा मुख है, तो मुख हमारा हो गया उपमेय और चांद हो गया उपमान, हो गया ना। उपमान माने वह वस्तुएं जिनसे तुलना की जा रही है, उपमेय माने वह वस्तु जिससे तुलना की जा रही है। एक बार फिर से समझ लियो यहां पे उदाहरण के द्वारा। उदाहरण यहां लिख देना, पीपर पात सरिस मन डोला। उपमेय बोले तो क्या है? जिसकी तुलना की जाती है, जैसे मन। उपमान जिससे तुलना की जाती है, जैसे पीपर का पात। अब सुनो, पीपर के पत्ते के सरिस माने समान, मन माने मेरा मन, डोला माने डोलायमान हुआ। जैसे पीपर का पत्ता डोलता है वैसे अपना मन डोला। तो पीपल के पत्ते की तरह मेरा मन डोला। अब मन क्या है? उपमेय है, और पीपल का पत्ता क्या है? उपमान है। समझ गए? अब नहीं, अभी नहीं समझो, अभी नहीं समझो।
तो तुम बैल जैसे हो। अब भी नहीं समझो, अब बैल क्या हो गया? उपमान। तुम क्या हो गए? उपमेय। नहीं समझे हो तो तुम बैल जैसे हो, तो जैसे हो कैसे हो? बैल जैसे हो। अब बैल क्या हो गया? उपमान, और तुम क्या हो गए? उपमेय। अब नहीं समझ में आया होगा तो एकदम मैं हम वही कहेंगे। साधारण धर्म, उपमेय समझ गए, उपमान समझ गए, ये साधारण धर्म है। उपमा के चार अंग होते हैं। उपमा के कितने अंग होते हैं? उपमा के चार अंग होते हैं, ठीक है। उपमा के कितने अंग होते हैं? चार अंग होते हैं। कौन कौन से? उपमा के उपमेय होता है और उपमान होता है और साधारण धर्म होता है, वाचक शब्द होता है, वाचक वाचक शब्द हो गया और साधारण धर्म हो गया, ठीक है। ये चार अंग होते हैं। तो आपको हमने बताया उपमेय क्या है, उपमान क्या है और वाचक शब्द। वाचक शब्द ज्यों, जिस तरह, जैसे, की तरह, की भांति, के जैसा, सा, सी, से। साधारण धर्म होता है जैसे कि <clears throat> कोई बात हो, डोलना जैसे है इसमें, तो साधारण धर्म है जिसके कारण उपमेय और उपमान में तुलना दिखाई जा रही है। जैसे डोलने के कारण उपमेय और उपमान में तुलना दिखाई दे दी, दी रही दे रही, ठीक है। <clears throat> वाचक शब्द क्या होता है? वे शब्द जिनसे तुलना प्रकट हो। <clears throat> जैसे सरिस है, और भी वाचक शब्द हैं, सरिस है, सम है, समान है, भांति है, के जैसे, की तरह इत्यादि वाचक शब्द जहां होंगे वहां उपमा अलंकार होगा। ये भैया पहचान भी है। सरिस आ जाए, सदृश आ जाए, के सम आ जाए, की भांति आ जाए, की तरह आ जाए, सा आ जाए, सी आ जाए, से आ जाए, तो वहां कौन सा होता है? उपमा अलंकार होता है। अंडरस्टैंड? आगे बढ़ते हैं। अन्य उदाहरण देखिएगा। हरिपद कोमल कमल से, कमल से, से आया, से हो गया वाचक शब्द, कमल हो गया उपमान, हरिपद हो गए उपमेय, कोमल हो गया साधारण धर्म। मुख मयंक सम मंजु मनोहर, मुख जो है क्या हो गया? उपमेय, मयंक हो गया चंद्रमा उपमान, सम हो गया वाचक शब्द, मंजु मनोहर हो गया साधारण धर्म, ठीक है। तुम सा कोई प्यारा कोई मासूम नहीं है, तुम सा, तुम सा, सा सी आएगा ना, तुम्हारे जैसा, तुम्हारा मुख चंद्र सम है, सम है उपमा अलंकार। फूलों सा चेहरा तेरा, कलियों सी मुस्कान है, रूप तेरा देख के, रंग तेरा देख के कुदरत भी हैरान है। फूलों सा, भाई साहब लिख सकते हो, नो डाउट, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हमने इतने सारे साहित्यिक उदाहरण बता दिए हैं तो ये फिल्मी गाना लिखने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अब आता है बात रूपक अलंकार की। रूपक क्या होता है? इसके थोड़ा सा भिन्न होता है उपमा से। जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो वहां रूपक अलंकार होता है। ठीक है, अब आप कहेंगे कि सर कैसे? जैसे देखो, ठीक है, अब जैसे कहा जाए तुम्हारा मुख चंद्रमा के समान है या चांद सा है, और हम क्या कह रहे हैं कि मुख चंद्र है, चंद्रमुखी है। उसी बात को थोड़ा सा घुमा दिया जाए कि चंद्रमुखी है, ठीक है, या चंद्रमुख कह दिया जाए, चंद्रमा रूपी, कमल नयन कह दिया जाए, कमल रूपी नयन। ठीक है, तो जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप होता है वहां रूपक अलंकार होता है। रूपी अर्थ निकलेगा जब भी आप अर्थ निकालेंगे। योजक चिन्ह लगा रहता है, अधिकतर में योजक चिन्ह डैश होता है। ठीक, ये पहचान ध्यान दे लो। चरण कमल बंदो हरिराई, चरण रूपी कमल रूपी चरण, यहां डैश लगा है, कमल रूपी चरण रूपक अलंकार, क्योंकि चरणों में और कमलों में कोई भेद नहीं है। ठीक है, उपमा में ऐसा कुछ नहीं था, रूपक में कहा गया कि जैसे वही हो, रूपक में वही कह दिया गया। जैसे पहले उपमा में कहा गया तुम्हारा मुख चंद्र सा है, इसमें वाचक शब्द खत्म, वाचक शब्द सा सी की तरह की भांति वो खत्म हो जाएंगे। इसमें केवल ऐसा होगा मुख चंद्र है, चरण कमल हैं, पद पंकज हैं, कंजनयन कह दिए जाएंगे। ठीक ऐसे कि उदित उदयगिरि मंच पर रघुबर बाल पतंग, और बिकसे संत सरोज सब हर से लोचन भ्रंग। नृपन केरी आशा निसिनासी, बचन नखत अवली न प्रकाशी। मानी महिप कुमुद सकुचाने, मानी महिप कुमुद सकुचाने, कपटी भूप उलूक लुकाने। सब में रूपक अलंकार है। कपटी भूप उलूक, कपटी भूप उलूक, उल्लू रूपी कपटी राजा लुकाने छिप गए। तो रूपक अलंकार पूरे में धनुष भंग में है, तो टेंशन न लो, धनुष भंग लिखो और रूपक अलंकार गढ़ो।
मन सागर मन सा लहरी, बूढ़े बहे अनेक। मन सागर, मन रूपी सागर, मन रूपी सागर, मनसा। शशि मुख पर घूंघट डाले, अंचल में दीप छिपाए। शशि मुख पर घूंघट डाले, अंचल में दीप छिपाए। जीवन की गोधूली में तुम करुणा बन कर आए। झंझा झकोर गर्जन है, बदली है नीरद माला। पाकर इस शून्य हृदय को सबने आ डेरा डाला। तो आंसू की पंक्तियां हैं, शशिमुख पर घूंघट डाले, अंचल में दीप छिपाए। <clears throat> शशि रूपी मुख, समझ गए, रूपक अलंकार। उत्प्रेक्षा देखो, तीसरा अलंकार। जहां उपमेय में उपमान की संभावना हो जाए वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। मानो यही हो, मानो वही हो, मानो ऐसा ही हो रहा हो, जानो बिल्कुल वही हो, संभावना कर दी जाए, उत्प्रेक्षा अलंकार। संभावना, मानो में गरज रहा, मा, ऐसा गरजा मानो सिंह, ऐसा गरजा मानो सिंह गरजा हो, मानो संभावना व्यक्त की गई हो। ऐसा दहाड़ा मानो, ऐसा चिंघाड़ा मानो हाथी चिंघाड़ रहा हो। मान लिया वो था नहीं हाथी, वो मान लिया संभावना कि मनु मानो जनु जानो मानहु जनहु जानो, आए तो वहां पे उत्प्रेक्षा बनाइए। जानो मानो मनु मानो जनहु जनहु मानो, आए यदि वहां उत्प्रेक्षा बनाइए। ठीक है, उपमेय में जहां उपमान की संभावना होवे तबहु यु देख के उत्प्रेक्षा लगाइए। ठीक, तो वाचक शब्द पहचानिए, मनु मानो जनु जानु, मानहु जानहु मनहु जन, ज्यो आवे संतान। समझो, मनु मानो जनु जानो मानहु जानहु मनहु जनहु ज्यो इत्यादि शब्द जब लगे हों, यही पहचान है उत्प्रेक्षा की। ठीक है, यही पहचान है। और हम उदाहरण बताते हैं कि चमचमात चंचल नयन, चमचमात चंचल नयन पट घूंघट बिच, आ चमचमात चंचल नयन बिच घूंघट पट झीन, चमचमात चंचल नयन पट घूंघट बिच मीन, मानहु सुर सरिता बिमल, मानहु सुर सरिता बिमल, जल उछरत जुग मीन, बिहारी जल उछरत जुग मीन। मानहु आने से आया उत्प्रेक्षा सजन, मानहु आ जाने से आ गया उत्प्रेक्षा। उसके नैना ऐसे चमचमा रहे थे, बीच में घूंघट के पट माने वस्त्र, झीन माने महीन, बारीक वस्त्र के घूंघट में, उसी घूंघट के बीच में उसके नैना ऐसे चंचल नैना चमक रहे थे, मानो सुर सरिता में देव नदी के विमल जल निर्मल जल में उछरत उछल रही हों, जुग माने दो मीन माने मछलियां। अब जानो ये है एक औरत का घूंघट, ये है उसके नेत्र, ठीक है, ये क्या है, नेत्र हैं, ठीक है, ये नेत्र हैं उसके। अब अब बताओ, ये घूंघट डाले हुए है, ये बारीक पर्दा डाले हुए है, बारीक पर्दा ये डाले हुए है, महीन महीन पर्दा, और बाहर से तुमको दिखाई दे रही हैं आंखें, और उसका मुंह इतना सुंदर है कि मानो ऐसा लग रहा कि ये आंखें नहीं हैं, दो मछलियां हैं। समझ गए? हम्म। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनहु नील मणि शैल पर आतप परो प्रभात। भैया कन्हैया जो रहे वो पीला वस्त्र पहने थे, श्याम जी जो थे सलोने सुंदर सांवले शरीर पे एक पीला पीला वस्त्र पहने थे। अच्छा, नीलमणि पर्वत भी नीला था और कन्हैया का जो शरीर था वो भी नीला था, तो ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो नीलमणि पर्वत पर सुबह की धूप पड़ रही हो। कन्हैया का शरीर देख के ऐसा लग रहा था कि भाई नीले नीले कन्हैया है, अब ऊपर से उनका पीला वस्त्र है। तो जैसे नीलमणि पर्वत पे जब सूर्योदय होता था, पीली धूप पड़ती थी, वो लगता था सेम वैसे लग रहे हैं। तो मानो यहाँ पर भी उत्प्रेक्षा अलंकार है मनहु आ जाने से। कि धाये धाम काम सब त्यागी, मनहु रंक निधि लूटन लागी। मनहु माने मानो, रंक माने भिखारियों के लिए, निधि माने खजाना लूटन लागी। अब यहां समझो, ऐसा प्रतीत सारे लोग काम छोड़ के ऐसे भागे मानो रंक भिखारियों के लिए पूरे पूरे खजाने लूटे जा रहे हों। चितवनी चारु भ्रकुटी बरो बाकी, तिलक रेख शोभा जनु चाकी। यहां जनु आ गया तो उत्प्रेक्षा अलंकार में ये सब लगा रहेगा। आपको हमने रस पढ़ा दिए, छंद पढ़ा दिए, अलंकार पढ़ा दिए। भाई हाई स्कूल वालों को, हाई स्कूल वालों को अब कुछ नहीं पढ़ना है रस छंद अलंकारों में। बाकी इंटर वालों को आगे पढ़ना होगा तो उनको आगे बढ़ाते चले जाएंगे, पढ़ते। इंटर वाले अभी पढ़ेंगे, ठीक है, इंटर वाले और पढ़ेंगे। पहले हम कमेंट देख लेते हैं भाई साहब। वाह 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 वाह, बहुत लोग जुड़े हैं। नाम है तेरा भाई सचिन यादव, अनुष्का माहेश्वरी, वफा वफा जी हैं, हैं वफा वफा जी हैं, मोहम्मद कैफ जी हैं। बिल्कुल भैया स्वागत है। शेयर करो यार भाई साहब, सभी लोग शेयर कर दो। मतलब यही है कि शेयर समस्या खत्म है, शेयर वेयर करते नहीं हो, मन हमारा भयभीत हो जाता है कि अगर ऐसे आप लोग जुड़ेंगे तो कैसे काम चलेगा। आए सुनो, बताओ बताओ, शेयर करते हो कि नहीं करते हो, बोलो भाई। मजा आ गया भाई मनोहर दुबे जी को, वाह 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 वाह। अरे अक्षत सिंह जी स्वागत है भैया, लगे रहो। अरे भैया बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ मजा तो आना ही था। साहिद शाह, दीपांशु बिमल, जबरदस्त आयुष विश्वकर्मा, राज मौर्य, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। कर दिए हो सब ठीक है। साक्षी हैं, हाँ भाई शेयर स्टेटस लगाओ, सब्सक्राइब करो, कहाँ बनाए हो, इतने लोग रोज जुड़ते हो। अच्छा इसमें बहुत सारे लोग भूल गए हैं सब्सक्राइब करना है, और जब नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, कोनो इंपॉर्टेंट चीज छूट जाएगी तो टॉपर बनने से भी छूट जाओगे। हम कहते हैं सब्सक्राइब कर लो और इंपॉर्टेंट चीज ए टू जेड चीजें मिले ताकि आपको 2024 के एग्जाम तक कुछ छूटे ना, टॉपर तुम ही बनोगे 2024 के, ठीक है। बाकी ज़्यादा हम सब्सक्राइब करने कहते नहीं हैं, लेकिन आप अब कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि लोग जुड़ तो रहे हैं लेकिन वो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, ऐसे देख रहे हैं। ऐसे देखने से मतलब नहीं है, उसमें बीच में मान लो कोई इंपॉर्टेंट अपडेट देते नहीं मिल रही आपको, भूल गए आप देखना, रेकमेंड वीडियो आपको नहीं हुआ, नहीं दिखा आपको स्क्रीन पे, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, इसीलिए कहते हैं Gyansindhu coaching classes के नाम से। ये pdf अभी डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक पे हम अपडेट कर देंगे, कल तक मिल जाएगी, ठीक है। अगर एक पहले एक दिन नहीं मिलती तो अगले दिन उसको देख लिया करो, उसी डिस्क्रिप्शन में लिंक, वही एक लिंक सारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लगी है। अब आप अगर आज के वीडियो में लिंक नहीं पा रहे हैं तो पिछले वीडियो में लिंक, एक ही लिंक है और एक ही पेज है, उसी पेज पे सारी pdf लगी रहती हैं। तो टेंशन किस बात की है भाई, है ना।